पंचायत चुनाव की डुगडुगी बज चुकी है और लगातार प्रत्याशी अपने अपने क्षेत्र में अपने द्वारा किए गए कार्यों को लेकर फिर से मतदान करने की बात कर रहे हैं। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं नवादा जिला पार्षद भाग संख्या तेरह से जो निवर्तमान पार्षद हैं राजकिशोर प्रसाद, वे उन्होंने फिर से चुनावी मैदान में अपना ताल ठोका है। सीधे उनसे बात करते हैं कि क्यों फिर से आपको जनता मौका दे।
सबसे पहले बिग न्यूज़ के दर्शकों को मेरा धन्यवाद, प्रणाम। अगले विगत पाँच वर्ष से हम यहाँ से पार्षद रह चुके हैं और पाँच वर्षों में जो मैंने काम किया है, वो काम के वजह से पब्लिक मुझे फिर से चाहती है। बहुत सारा हम काम किए हैं। जो जिला पार्षद का एक तो अभी जो जितने भी जिला पार्षद हैं, उनको तो सिर्फ यही होता है कि जो फंड अपना मिलता है है ना, वो फंड को वितरण करते हैं और फिर घर आते हैं और ऑफिस जाते हैं। लेकिन इसके अलावा हमने क्षेत्र की जनता के लिए और जिला के जनता के लिए अनेक काम किए हैं जो समाज सेवा के रूप में जाने जाते हैं। सबसे पहले तो जो अपने जो विभाग है, जो अपने जिला पार्षद का जो कार्य क्षेत्र है, उससे हट के मैंने नवादा जिला के 1800 विद्यार्थी को, चाहे वो जिस भी जाति धर्म का हो, अगड़ी जाति का हो, पिछड़ी जाति का हो, दलित का हो, हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, जो भी वर्ग के लोग हैं, 1800 बच्चों को निःशुल्क शिक्षा देने का काम कर रहे हैं, और वो भी योग्य शिक्षक के। और मैं इस सहयोग के, इस जो मुहिम है शिक्षा का, उसमें सहयोग हमारे जिला के तमाम पदाधिकारी जो कर रहे हैं, मैं इस चैनल के माध्यम से उनको भी धन्यवाद दूंगा कि यहाँ के एसपी साहब, डीएम साहब, एसडीओ साहब और जो भी बीपीएससी, यूपीएससी की तैयारी करके जो हमारे क्षेत्र में, हमारे ज़िला में काम कर रहे हैं, उन लोग का भी इसमें पूरा सहयोग रहता है। इसका सिर्फ हम मॉनिटरिंग का काम करते हैं। इससे है कि लोगों में उत्साह है कि इस तरह का प्रतिनिधि को बनना चाहिए। किसान का क्षेत्र में, कृषि के क्षेत्र में जब बात करिए तो हम हमेशा छोटे-छोटे वर्क को नहीं, लेकिन जो बड़ा वर्क होता है उस पर हम हमेशा ध्यान देते हैं। जैसे कि पाँच वर्ष के बाद में अब अढ़ाई साल तो हमने काम करने का मौका मिला और दो साल से कोरोना में सब लोग अंदर हैं। कोरोना काल में भी हमने बहुत सारे लोगों को जितना बन सका है ना, उनको मदद किया। कम से कम चार से पाँच दलित का गांव बताएंगे हम अपने क्षेत्र में, उसके तहत गुरुचक भी आता है शामिल, जो हमारे फतेहपुर के बगल में है। वहाँ के दलित समाजों को पंद्रह से बीस दिन तक के पूरे लोगों का एक वक्त का खाना खिलाने का काम किए, जो पूरे दलित समाज का एक टीम बना करके और उसको लोगों से सहयोग लेकर के, है ना, उस काम को हमने किया। उसमें मेरा भी सहयोग रहा, हमने भी कुछ जो बन सका आर्थिक किया और लोगों से प्रेरित किया उसको, और करा करके पाँच से सात गांव दलित का जो है उसमें हमने खाना खिलाने का काम किया।
तो बात यदि आपके द्वारा यदि विकास कार्यों की करें तो एक लंबी फे-, फहरिस्त है, लेकिन उसमें यदि ये बात करें कि कुछ ऐसा जिसको आप आईना के तौर पर लोगों को दिखाना चाहेंगे तो कुछ ऐसा काम बताइए जो जिसको, अ, विकास का आईना दिखाकर आप इस चुनाव में लोगों से मतदान करने की बात कर सकते हैं।
देखिए, आईना के जहाँ दिखाने की बात है तो ये 1800 विद्यार्थी है ना, जो मेरे लिए पूरे क्षेत्र में, आप कल हमने नॉमिनेशन किया है ना, और बिना है ना, बिना किसी को बहुत ज़्यादा सिर्फ एक घर घर जाकर आमंत्रित किए, और विद्यार्थियों में इतना उमंग है, युवाओं में इतना उमंग है, जो कि आज तक के जिला में कोई व्यक्ति ऐसा नहीं, कोई ऐसा नेता नहीं कर पाया है जो कि 1800 विद्यार्थी को निःशुल्क रूप से, यानी एक भी पैसा उसका नहीं, सिर्फ एक फ़ोटो कराने में उसको जो लगा, फॉर्म का भी पैसा उसको वहन नहीं करना पड़ता, फॉर्म भी हर बुक स्टॉल पर फ्री निःशुल्क मिल रहा है। तो ये तो ये कहना का काम है कि जो 1800 लोग हमारे लिए प्रचार कर रहे हैं, अगर एक कॉल हम कर दें, सिर्फ एक मैसेज कर दें, तो 1800 विद्यार्थी, 1800 युवा जो है से एक फ़ोन पर मेरा, एक मैसेज पर मेरे साथ खड़ा होने के लिए तैयार है। तो यहाँ इससे बड़ा आईना क्या हो सकता है।
नहीं, युवा
दूसरी एक चीज़ और है, है ना, कि अभी जो फिलहाल है ना चार जगह बांध, जो ये अकबरपुर वाली जो नदी है, उसमें जो पानी आता है और लगातार बह जाता है, नीचे चला जाता है, दूसरे ज़िला में चला जाता है, दूसरे जगह चला जाता है, उसको हमने बांधने के लिए माननीय मंत्री संतोष मांझी जी को से अपनी बात को रखा। उन्होंने यहाँ आया और यहाँ के पदाधिकारी को, एग्जीक्यूटिव को आदेश दिया कि जितना जल्दी से जल्दी हो सके है ना, इस योजना को करिए, ये कामयाबी योजना है। उसके तहत हमने चार जगह उसमें बांध बना करके, जो कि बांध जब बन जाएगा उसमें एक चेक डैम टाइप का, जो कि सीधे पैन में जाएगा और कम से कम एक बांध से 20 से 25 गांव लाभान्वित होंगे। वो जो मेरे जिला परिषद क्षेत्र का मैक्सिमम गांव होगा और दूसरे भी जिला परिषद क्षेत्र के उससे लाभान्वित होंगे। दूसरी है कि बहुत दिनों से बुधुआ पंचायत के लोगों को वर्षों से मांग चल रहा था कि एक वहाँ कोल कोली जगह है जिसमें जेठ के समय में भी वहाँ ककोलत का एक दूसरा रूप है जो झरना चलते रहता है और वो पानी बिना मतलब का इधर उधर बहते जाता है और पहाड़ से जो पानी आता है वो निकल करके जो बाहर में बह जाता है, उसको है से एक किलोमीटर उसका जड़ से और उसका बांध की लंबाई जो है तीन किलोमीटर होगा। संतोष मांझी के द्वारा यहाँ आदेश दिया गया और उन्होंने घोषणा किया और करने के बाद वो डीपीआर तैयार हो करके उसका एस्टिमेट बन करके, और बड़ी, चूँकि ये बड़ी योजना है इसलिए वो मुख्यमंत्री के पास स्वीकृत होने के लिए जाता है, तो वो स्वीकृत होने के लिए वहाँ चला गया है। मेरी मंत्री जी से बात हुआ है। इस तरह का योजना का हम ज़मीन पर उतारने का काम करते हैं और लोग इसको जानते हैं कि इसमें राजकिशोर जी का ही सहयोग है, मेरा योजना नहीं है, ये बिहार सरकार और भारत सरकार की योजना है, लेकिन हम अपने क्षेत्र में अधिक से अधिक उसको लाने का काम करते हैं और ये पब्लिक जानती है, इसलिए निश्चित रूप से है कि हम चढ़ बढ़ के लोग इस बार और अगले बार से ज़्यादा वोटों से हमको विजय बनाएगा।
छात्र की बात कर लें या फिर किसान की बात कर लें, इन दोनों के लिए तो लगातार आप काम कर ही रहे हैं, लेकिन यदि बात आम लोगों की करें तो आप के जो जिला परिषद क्षेत्र है, सात पंचायत इसमें पड़ते हैं, तो उन लोगों के लिए आपने क्या किया है?
जब भी आम तौर पर ग्रामीण क्षेत्र में घरेलू झगड़ा होते हैं, है ना, अपने बगलगीर से हो जाता है, भाई भाई में हो जाता है, पति पत्नी में हो जाता है, गांव एक दूसरे गांव से लड़ जाते हैं। तो मूल समस्या जो होता है और मूल जो उलझने होती हैं ग्रामीण का, जो गांव के लोग जनता है, गांव के जो किसान हैं, उनकी मेन समस्या ये होता है, कभी उससे लड़ाई हो गया, कभी उससे लड़ाई हो गया। तो इसमें हमने कभी कभी किसी का पक्षपात नहीं किया। अगर एक पार्टी मेरे पास आया कि राजकिशोर जी देखिए मेरे साथ ये लड़ाई हुआ है ना, तो हम दूसरे लोगों को उसी से फ़ोन लेकर के उसको बुला करके, है ना, और प्रत्येक दिन कोई ऐसा दिन नहीं होगा जिस दिन कि हम एक से दो झगड़ा का निपटारा नहीं करते होंगे, और दोनों पक्ष, है ना, इससे हमारे प्रति भावना रखते हैं कि राजकिशोर जी जो है सो सद्भावना का काम करते हैं, एक दूसरे को मिलाने का काम करते हैं। और जहां अब आप मेरे क्षेत्र में घूर करके देखिएगा कि अगर एक गांव में दो दल है, दो पार्टियां हैं, एक दूसरे का पूरक नहीं है, एक दूसरे का एंटी है, फिर भी दोनों मिल के मेरे लिए काम कर रहा है, ये मेरे लिए सौभाग्य की बात है।
यानी गांव समाज में जो परेशानियां होती है, जो आपसी झगड़े होते हैं, उसको भी निपटाते हैं। लेकिन यदि बात करें कि यदि जनता आपको फिर से मौका दे, लगातार काम कर रहे हैं। अच्छा, कोरोना काल पिछला डेढ़ दो वर्ष आपने बताया भी कि आपने कई गांव के लोगों को मदद की, लेकिन दो वर्ष आपके लिए भी और पूरे देश के लिए बहुत ही खराब बीता है। लेकिन इस कोरोना काल में कुछ ऐसा काम, क्योंकि विकास योजनाएं तो ठप रही होंगी, तो उस दौरान कैसे काम चल रहा था?
देखिए, उस जम, उस जमा, उस समय में है बिहार सरकार की बहुत सारी योजनाएं चल रही थी, तो मनरेगा एक ऐसा योजना था जो कि उससे मजदूरों को रोज़गार मिल रहा था, है ना। तो मेरा प्रयास चल रहा था कि हर जगह हम, हमारे अंदर तो मनरेगा है नहीं, जिला परिषद को मनरेगा को काम करना नहीं है, सिर्फ वो है कि पंचायत स्तर पर ही काम होता था। उसमें है कि अधिक से अधिक लोगों को, है ना, चाहते थे कि यानी कि हर जगह कि कहीं कोई मशीन से काम ना करे, लोग को, हर मजदूर को प्रेरित करते थे कि तुम्हारा ये अधिकार है, है ना, कि ये नब्बे दिन मजदूरी तुमको मिलना है अगर तुम्हारा जॉब कार्ड बना हुआ है। उसको प्रेरित कर करके लोगों को ऐसे मजदूरी में लगाने का काम करते थे। साथ ही साथ जो अपने जो हमसे जो बन पा रहा था कि उसको बचने के लिए कि आप कोरोना से कैसे बच सकते हैं, उसके लिए हर गांव में हम जाते थे। जब भी जहाँ गए, जहाँ भी अगर नहीं भी बुलाया गया, अगर दस लोग बैठे हुए हैं तो वहाँ पर जाके लोगों को प्रेरित करते थे कि आप मास्क लगाइए, दूरी बना करके रहिए। इस तरह का हम उसका सहयोग कर रहे और जितना हो सका हम, बहुत तो नहीं, लेकिन जब कहीं कहीं, कहीं हम गांव में घूर के मास्क नहीं बांटे, लेकिन कहीं समूह में दो चार जगह है कि दस लोग हैं, देख लिए कि मास्क नहीं पहने हुए हैं तो उसको हमने मास्क दे दिया पढ़ने के लिए। ये नहीं हम किए कि गए और गांव में अपना फ़ोटो खिंचवाने के लिए गांव को गांव बांट रहे हैं और फिर मास्क बर्बाद हो रहा है। लेकिन जब रोड पर हम देखे दो चार लोग को तो हमेशा अपने गाड़ी से मास्क निकाल करके मास्क लगाइए।
तो इस तरह कोरोना काल में भी इनके द्वारा कार्य किया गया। जो मनरेगा का कार्य होता है वह मुख्य रूप से पंचायत के मुखिया देखते हैं और मजदूरों को भी प्रेरित किया गया कि वह आपका हक है। तो यदि अब अंतिम सवाल है, यदि जनता, अकबरपुर की जनता फिर से आपको मौका देती है तो अब आप क्या कीजिएगा?
देखिए, हमने पहले मन बना चुके हैं और लोगों से बात भी हुई है, है ना, कि नवादा में अकबर पूरे नवादा जिला में चले जाइए तो दलितों के लिए खास करके किसी भी ब्लॉक में उनका एक स्पेशल भवन नहीं है दलित के नाम पर, है ना। अभी हमारे यहाँ बाबा साहब का भीमराव अंबेडकर जी का एक मूर्ति वहाँ है। हमने प्रयास किया है कि वो M L M P fund से वहाँ एक पुस्तकालय बना है। उस पुस्तकालय में जैसे ही बन के तैयार होगा, उसका डी पी आया थी, सब कुछ तैयार हो गया है, उसका क्या बोलते हैं एन ओ सी भी मिल चुका है, प्रशासनिक स्वीकृति मिल चुका है, सिर्फ काम करना बाकी है। जैसे ही वो काम करके बिल्डिंग बनेगा, संभवतः तीन महीने में वो बन के रेडी हो जाएगा। उसमें हमने बहुत अच्छा अच्छा किताब ला करके, जो कि ज़्यादा ऊपर के लेवल नहीं, इंटर लेवल का किताब उसमें रहे। और उस क्षेत्र में जैसे दो परीक्षा भी देहात के लिए बहुत इम्पोर्टेंट होता है, मैट्रिक का और इंटर का। और उस समय जो यहाँ के छात्र हैं, वो छात्र जो है सो ट्यूशन के लिए घूरे फिरते हैं और आर्थिक तंगी के कारण जो दबे कुचले हैं, दलित समाज के हैं और जो अगड़ी जाति में भी जो कमज़ोर तबके के लोग हैं, उनको ऐसे पैसा नहीं जुटता है, वो ट्यूशन नहीं पढ़ पाते हैं। उनमें मेधावी छात्र है, उनमें कुछ करने का जज्बा है और दिमाग भी है, लेकिन आर्थिक तंगी को झेलते हुए वो फिर अपने चरम सीमा पर अपने मंजिल को नहीं पा पा, पाता है। तो उसके लिए हमने ये सोचा है कि प्रत्येक परीक्षा में, परीक्षा से तीन महीना पहले हम इंटर का और तीन महीना पहले मैट्रिक का निःशुल्क, जैसे हम नवादा में ग्रेजुएशन के लिए यानी यूपीएससी, बीपीएससी और बिहार पुलिस की तैयारी और जनरल कंपटीशन का तैयारी निःशुल्क कराते हैं, उसी तरह दोनों परीक्षाओं का तीन महीना, है ना, तमाम वर्ग के लोगों को तीन महीना निःशुल्क शिक्षा देने का काम करेंगे, जिससे कि है कि अपनी दक्षता को वो प्रदर्शित कर सके और हमारे ज़िला का, हमारे क्षेत्र का जो जनता है, हमारे क्षेत्र का जो विद्यार्थी है, वो आगे बढ़े और भविष्य में वो उसका उज्जवल हो।
तो इस तरह हमारे साथ राजकिशोर प्रसाद थे, जिनका मुख्य उद्देश्य अपने पंचायत का सेवा करना है और छात्र छात्राओं के उज्जवल भविष्य को लेकर काम कर रहे हैं। आगे इन्होंने अपनी योजना बताई कि किसानों के साथ साथ कई चेक डैम का भी निर्माण कराने की बात कर रहे हैं, उसका डीपीआर तैयार हो गया है। साथ ही जो इनके क्षेत्र में कई पंचायत हैं, पूरे सातों पंचायत के ये सर्वांगीण विकास को लेकर चिंतित हैं और सर्वांगीण विकास की बात कर रहे हैं। अपने सहयोगी कैमरा पर्सन सुबोध के साथ कुणाल शेखर, big news, Nawada.